हेलो दोस्तों, अब हम पढ़ेंगे कलचुरी या चेदी वंश के बारे में, ठीक है। ये त्रिपुरी वाले क्षेत्र में थे कलचुरी वंश, ठीक है। तो आइए जानते हैं इनके बारे में। सबसे पहले तो हम इनके जानकारी के स्रोत देख लेते हैं कि इनके बारे में हमें जानकारी कहाँ से प्राप्त होती है। तो कर्ण का रीवा अभिलेख, ठीक है, पुरातात्विक स्रोतों में कर्ण का रीवा अभिलेख है, युवराज का बिल्लारी लेख, ठीक है, राजशेखर द्वारा रचित काव्य मीमांसा और हेमचंद्र द्वारा रचित द्वार श्रय द्वार श्रय श्रय काव्य। तो इन सभी चीज़ों से हमें त्रिपुरी के चेदी वंश के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। आगे देखते हैं, शासकों के बारे में चर्चा करते हैं, एक एक शासकों के बारे में जानते हैं। प्रथम शासक हुआ कोक्कल प्रथम, ठीक है, जो चेदी वंश का प्रथम शासक हुआ कोक्कल प्रथम, यह संस्थापक शासक था जिसने कि नौवीं सदी में चेदी वंश की स्थापना कराई, ठीक है। नेक्स्ट शासक हुआ शंकरगढ़, फिर उसके बाद आया बालहर्ष, उसके बाद आए युवराज प्रथम, ठीक है। युवराज प्रथम महत्वपूर्ण शासक थे। इनकी उपाधि देखते हैं, केयूर वर्ष की उपाधि ली इन्होंने। राजशेखर, राजशेखर एक महत्वपूर्ण साहित्यकार थे उस समय, ठीक है। तो इन्होंने इसके दरबार में रहते हुए काव्य मीमांसा और विदशाल भंजिका की रचना की, ठीक है। युवराज प्रथम जो है शैव मतानुयायी थे, ठीक है। इनका निर्माण देखें, निर्माण क्या क्या करा इन्होंने। चौंसठ योगिनी मंदिर जो कि अभी वर्तमान जबलपुर भेड़ाघाट में स्थित है, इसका निर्माण युवराज प्रथम ने ही कराया था। आगे देखते हैं युवराज द्वितीय, ठीक है। युवराज द्वितीय भी एक शासक हुए जिन्होंने त्रिपुरा त्रिपुरी का पुनर्निर्माण कराया। त्रिपुरी चूंकि इनके राजधानी भी हुआ करती थी, ठीक है, तो इसने इसका पुनर्निर्माण करवाया। इसके मंत्रियों ने युवराज द्वितीय को हटा के इसके पुत्र कोक्कल द्वितीय को शासक शासन सत्ता में शासन सत्ता पे बिठाया, ठीक है। युवराज द्वितीय को हटा करके इनके मंत्रियों ने कोक्कल द्वितीय इसके पुत्र को ही शासन शासक बनाया। कोक्कल द्वितीय हो गया। अब इसके बाद में देखते हैं गांगेयदेव, ठीक है। गांगेयदेव की उपाधि थी विक्रमादित्य की, ठीक है। यह काफ़ी महत्वपूर्ण शासक हुआ। इसने विभिन्न विजयें भी प्राप्त की, अंग, उत्कल, काशी, प्रयाग और कुंतल, इन प्रदेशों पे इसने विजय प्राप्त की, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ध्यान देने वाली बातें हैं कि राजपूत राज राजपूत काल में सबसे सर्वप्रथम सोने के सिक्के गांगेयदेव ने चलाए, ठीक है। इस बात का ध्यान रखिएगा कि राजपूत काल में सबसे प्रथम सोने के सिक्के गांगेयदेव ने ही चलाए थे, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट शासक हुए कर्णदेव, जिन्हें लक्ष्मी कर्ण भी कहा जाता है, ठीक है। यह भी सबसे प्रभावी शासक थे, ठीक है। अगर त्रिपुरी के कलचुरी जो वंश थे उसके अंतर्गत अगर कर्णदेव की बात करें तो यह सबसे प्रभावी शासक थे। इसने राजा भोज को भी हरा दिया, ठीक है। परमार वंश के जो राजा भोज थे उन्हें हरा दिया था, ठीक है। इनकी उपाधि थी श्री कलंगाधिपति, कलिंगाधिपति की इन्होंने उपाधि ली थी। इसने निर्माण कराया कर्णभेरू के शिव मंदिर बनारस में, जो बनारस में कर्णभेरू शिव मंदिर है उसका निर्माण कराया, ठीक है। यूरोपीय लेखकों ने इसे राजपूत काल का नेपोलियन कहा है, ठीक है। कर्णदेव चूंकि महत्वपूर्ण शासक थे, ठीक है, तो इन्हें नेपोलियन कहा है यूरोपीय लेखकों ने। तो ठीक है दोस्तों, देखते हैं हमने क्या क्या अध्ययन किया।
सबसे पहले हमने कलचुरी के Chedi vans के जानकारी के स्रोत देखे, ठीक है। आगे हमने देखा एक एक शासकों के बारे में चर्चा की, जिसमें कोक्कल प्रथम, शंकरगढ़, बालहर्ष, युवराज प्रथम, ठीक है। आगे देखा युवराज द्वितीय, गांगेय देव। आगे हमने इसके देखा कर्णदेव या लक्ष्मी कर्ण के बारे में चर्चा की। तो ठीक है दोस्तों, अगर आपको जानकारी पसंद आती है तो इसे शेयर कीजिए। धन्यवाद।